मैथिली आंदोलन। मैथिली भाषा और उस आंदोलन का सूक्ष्म अध्ययन जिसके कारण आधुनिक मैथिली समुदाय का निर्माण हुआ और इसके बोलने वालों का हिंदी आधिपत्य का प्रतिरोध। भोजपुरी और मगही जैसी बोली जाने वाली भाषाओं और वज्जिका और अंगिका जैसी बोलियों के अलावा संथाली और अब झारखंड राज्य के आदिवासी लोगों की कई अन्य भाषाओं के साथ भाषाई रूप से जटिल और विविधतापूर्ण है, जो बिहार से अलग होकर बनाया गया था। यह विविधता संभवतः 1980 के दशक के अंत में अविभाजित बिहार में उर्दू को दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता दिलाने के संघर्ष के कारणों में से एक थी। बेशक, यह उन्नीस सौ इक्यावन से एक जन आंदोलन, मुनज्जम अवामी तहरीक के कारण संभव हुआ था। इसके विपरीत 1980 के दशक में पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश में उर्दू को समान दर्जा देने के कदम को शत्रुता का सामना करना पड़ा।
उत्तर प्रदेश भाषा विधेयक।
उत्तर प्रदेश राजभाषा संशोधन विधेयक उन्नीस सौ नवासी, जिसे विधानसभा में पारित किया गया था, कानून नहीं बनाया जा सका क्योंकि हिंदी साहित्य सम्मेलन ने इसके खिलाफ अदालत में अपील की थी। हिंदी उर्दू विवाद के कारण सितंबर से अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी में बदायूं में सांप्रदायिक हिंसा भड़क उठी। हिंदी समर्थकों ने उर्दू थोपी लड़कों पे तो खून बहेगा सड़कों पे, अगर छात्रों पर उर्दू थोपी गई तो सड़कों पर हिंसा और खून खराबा होगा, जैसे नारे लगाए। उर्दू को दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में कानून बनाने का कदम। आज़ादी के बाद बिहार और उत्तर प्रदेश में भाषा की राजनीति को देखते हुए कोई भी बिहार में भाषा की राजनीति पर एक अकादमिक कार्य में इस पहलू को ध्यान में रखने की उम्मीद करेगा। हालांकि समीक्षाधीन पुस्तक language politics and public sphere in North India, making of the Maithili movement इस बिंदु से चूक गई है। इसका तर्क है कि मैथिली आंदोलन को हिंदी के नायकों से ऐसी शत्रुता का सामना नहीं करना पड़ा। हालांकि यह पुस्तक अनुभवजन्य रूप से समृद्ध है, लेकिन यह मोटे तौर पर मैथिली की एक आकर्षक साहित्यिक यात्रा के माध्यम से भाषा की राजनीति और राष्ट्रवाद के इतिहास का एक निष्पक्ष अंदरूनी विवरण है, जो उत्तरी बिहार के एक हिस्से में बोली जाने वाली भाषा है, जो लंबी प्राचीनता और समृद्ध है। साहित्य, ऐतिहासिक प्रक्षेप पथ। भारत में स्थानीय भाषा के राजनीतिक और सांस्कृतिक क्षेत्रों पर अकादमिक अध्ययन सीमित है। इस दृष्टि से यह अध्ययन इस अंतर को भरने के प्रयास में एक महत्वपूर्ण हस्तक्षेप है। यह मैथिली भाषा के ऐतिहासिक प्रक्षेप पथ और उस आंदोलन का विश्लेषण करने की कोशिश करता है, जिसके कारण आधुनिक मैथिली समुदाय का गठन हुआ और इसके लिए विभिन्न चुनौतियां हुईं, जबकि एक वर्चस्ववादी हिंदी द्वारा इसके विरोध का विरोध किया गया। इस लोकप्रिय धारणा के विपरीत कि मैथिली अनिवार्य रूप से ब्राह्मणों और कायस्थों की प्रमुख हिंदू जातियों तक ही सीमित है, लेखक मिथिलेश कुमार झा अनिवार्य रूप से बोलते हुए मैथिली आंदोलन को जाति विशेष नहीं मानते हैं। हालांकि ऐसा लगता है कि वह यहाँ एक जीवित वास्तविकता को याद कर रहे हैं।
भोजपुरी जाति और धार्मिक पहचान की परवाह किए बिना सभी द्वारा बोली जाती है, जबकि मिथिला के बहुत से मुसलमान मैथिली नहीं बोलते हैं। बल्कि मिथिला मुसलमानों का एक बड़ा हिस्सा ऐसी बोली बोलता है जो अनिवार्य रूप से उर्दू से पहचानी जाती है। परिशिष्ट में मैथिली के लगभग सैंतालीस साहित्यिक और राजनीतिक नायकों की उपयोगी और जानकारीपूर्ण प्रोफाइल शामिल है। उनमें से लगभग सभी या तो ब्राह्मण या कायस्थ है, बमुश्किल एक या दो खत्री हो सकते हैं। इनमें से दो चौदहवीं सदी के हैं। उन्नीसवीं सदी के कुछ नायकों ने अपनी किताबें उर्दू में भी लिखीं। उनमें से एक है बिहारी लाल फितरत, जिनका आईना तिरहुत एक हजार आठ सौ इक्यासी स्थानीय इतिहास का एक जानकारीपूर्ण विवरण है। हिंदी आधिपत्य का विरोध। लेखक आगे तर्क देते हैं कि हिंदी पट्टी की भाषाई और सांस्कृतिक सीमाएं छिद्रपूर्ण और विषम है, जो हिंदी वर्चस्व की समरूप राजनीति का विरोध करती है। मैथिली हिंदी आधिपत्य का विरोध कर रही है, भले ही उसे अपनी लिपि छोड़नी पड़ी और नागरी को अपनाना पड़ा, अन्यथा हिंदी को एक अलग भाषा के बजाय मैथिली को अपनी बोली के रूप में अपनाने में मदद मिल सकती थी। इस गहन और सूक्ष्म अध्ययन में लेखक द्वारा एक और बारीक बात याद आ गई है कि तिरहुत मिथिला की जो सीमा उन्होंने परिभाषित की है, उसमें अंगिका, भागलपुर, वज्जिका, मुजफ्फरपुर वैशाली के कुछ हिस्सों में और सुरजापुरी के कुछ हिस्सों में जैसी बोलियां शामिल है। पूर्वी बिहार, विशेष रूप से किशनगंज। लेखक को सुरजापुरी बोली से जुड़ना चाहिए था क्योंकि इसके नायक एक अलग प्रांत सीमांचल की मांग कर रहे हैं, जैसे मैथिली नायक मिथिलांचल की मांग कर रहे हैं। इन पहलुओं का तुलनात्मक अध्ययन इस खंड को समृद्ध कर सकता था और इसे अब की तुलना में अधिक समग्र और व्यापक बना सकता था। एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के रूप में भारत का विचार भारतीय राजनीति में बहुसंख्यकवादी मोड़ के साथ समकालीन समय में संकट के चरण में प्रवेश करता है। लेखक का कहना है कि शिक्षाविदों को भारतीय राष्ट्र के गठन और राष्ट्रवाद पर मुद्दों की एक श्रृंखला की जांच करने के लिए प्रेरित करना चाहिए। भाषा, धर्म, जाति, किसान, जनजाति, लिंग और क्षेत्रीय या उपराष्ट्रीय राजनीति पर आधारित इसकी विभिन्न गलतियां हैं। इसलिए लेखक विविध कल्पनाओं और भारतीय राष्ट्र, धर्मनिरपेक्ष या हिंदुत्व के समरूप विचार के बीच संवादात्मक संबंध का पता लगाने के लिए आगे बढ़ता है। इससे इस अध्ययन का महत्व और अधिक सार्थक रूप से सामने आता है। इस आधार के तहत वह कुछ प्रासंगिक प्रश्न उठाते हैं और उत्तर खोजने का प्रयास करते हैं। स्थानीय समुदाय राष्ट्रवादी विचारों से कैसे सहमत हुए? उन्होंने कैसे और किस बिंदु पर राष्ट्रवादी दावों को चुनौती दी या विरोध भी किया? पारंपरिक समुदायों का भारतीय आधुनिकता से सामना कैसे हुआ? उस मुठभेड़ का दीर्घकालिक प्रभाव क्या है? उत्तर औपनिवेशिक संदर्भ में उन्होंने किस प्रकार अपनी बात रखी और अपनी मांगें कैसे रखीं?
भाषाई राजनीति। कुछ मायनों में बिहार और Uttar Pradesh में उर्दू को दूसरी आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त करने के संघर्ष की तुलना में स्वतंत्रता के बाद की भाषाई राजनीति का अध्ययन करने की आवश्यकता है। बिहार में हिंदी वर्चस्व के बावजूद उर्दू नायक निरंतर, समावेशी, लोकप्रिय जन गोलबंदी के माध्यम से कुछ रियायतें प्राप्त करने में सफल रहे। हालांकि Uttar Pradesh में कहानी उर्दू के लिए काफी प्रतिकूल रही है। लेखक ने अकादमिक और राजनीतिक रूप से महत्वपूर्ण इस पहलू से जुड़ने से परहेज किया है। मैथिली के लिए राजनीतिक लामबंदी 1920 के दशक की शुरुआत में आकार लेने लगी। यह वह समय था जब मिथिला नामक पत्रिका प्रकाशित हुई थी, जो सामाजिक सुधारों के बारे में अपनी राय में बहुत कट्टरपंथी और साहसी थी। इसने लगातार महिलाओं की शिक्षा के मुद्दे का समर्थन किया। इसी तरह पर्दा प्रथा की समाप्ति, बेमेल विवाह, बाल विवाह और विधवा पुनर्विवाह की संस्था जैसे मुद्दे समाज में पारंपरिक रूढ़िवादी ताकतों की कड़ी चुनौतियों के खिलाफ उठाए गए थे। पृष्ठ 123। यही वह समय था जब दरभंगा के महाराजा रामेश्वर सिंह 1921 में ने पहली बार एक केंद्र द्वारा शासित स्वशासित प्रांतों और रियासतों की एक श्रृंखला बनाने की अवधारणा के आधार पर एक अलग mithilarajya की मांग उठाई थी। सरकार राजनीतिक प्रक्षेप पथ। भाषा आंदोलन के राजनीतिक प्रक्षेप पथ का पता लगाते हुए लेखक का तर्क है कि 1950 के दशक के बाद से मैथिली आंदोलन का नेतृत्व अब साहित्यिक अभिजात वर्ग तक ही सीमित नहीं रहा। वह तर्कसंगत रूप से अतिशयोक्ति करते हैं कि यह आंदोलन मिथिला को एक संघ गणराज्य के रूप में दावा करने के लिए बहुत अधिक महत्वाकांक्षी हो गया है। राजनीतिक समाजशास्त्र के एक विद्वान के रूप में लेखक को ऐसी महत्वाकांक्षी मांगों के आधार, ताकत और लोकप्रियता की डिग्री के बारे में उचित और निष्पक्ष रूप से आलोचनात्मक होना चाहिए था। हालांकि उन्होंने इस तथ्य को ध्यान में रखा है कि आंदोलन मध्यम वर्ग तक ही सीमित रहा, जनता काफी हद तक उदासीन रही। वे कहते हैं, यद्यपि मैथिली आंदोलन का सामाजिक आधार काफी बढ़ गया है, फिर भी इसे जन आंदोलन का रूप लेना बाकी है। उनके अनुसार इसके कई महत्वपूर्ण कारणों में से एक शिक्षा के प्राथमिक और माध्यमिक स्तर पर मैथिली का हाशिए पर जाना और अनुपस्थिति है। लेखक ने कोलकाता के गिरीश पार्क में मैथिली बोलने वालों की सभाओं का विस्तृत विवरण दिया है, जहां से कई संगठनों और लामबंदी गतिविधियों के माध्यम से मिथिला के लिए एक अलग राज्य की मांग तेज हो गई थी। उन्होंने आयोजकों की कोलकाता आधारित गतिविधियों का पता लगाने के लिए मानवशास्त्रीय तरीकों का काफी सराहनीय ढंग से उपयोग किया है।
हालांकि 1980 के दशक के बाद बिहार से दिल्ली की ओर प्रवासन बिहार से कोलकाता की ओर होने वाले प्रवासन से अधिक था। लेखक को इसकी जांच करनी चाहिए थी कि क्या कोलकाता जैसी लामबंदी नई दिल्ली में भी हुई थी। यदि नहीं, तो यह मुद्दा अकादमिक रूप से सूचित स्पष्टीकरण की प्रतीक्षा कर रहा है। बहरहाल, हाल के दशकों में मैथिली आंदोलन में बड़े बदलाव आए हैं। क्षेत्र के आर्थिक विकास का मुद्दा तेजी से सामाजिक और राजनीतिक लामबंदी का एक महत्वपूर्ण एजेंडा बनता जा रहा है और फिर भी यह जनता के साथ पर्याप्त रूप से जुड़ने में विफल रहा है। लेखक ने निम्नलिखित प्रश्नों को नहीं छुआ है। क्या यह आंदोलन ब्राह्मणों और कायस्थों से परे अपने सामाजिक आधार का विस्तार करने के लिए संघर्ष करते हुए वास्तव में दलित और मुस्लिम समुदायों तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है? ये समुदाय आंदोलन और उसके नेतृत्व के साथ अपनी पहचान कितनी सार्थकता से रखते हैं? अमीर खाते प्रशासक भाषाविज्ञानी जॉर्ज ग्रियर्सन के अलावा पॉल ब्रास, उत्तर भारत में भाषा, धर्म और राजनीति, 1974, और रिचर्ड बर्गहार्ट, भाषा परिवार में एक झगड़ा, मिथिला में भाषण की एजेंसी और प्रतिनिधित्व, आधुनिक एशियाई अध्ययन, उन्नीस सौ तिरानवे जैसे विद्वान, An Introduction to the Maithili Language of North Bihar, 1881 ने मैथिली भाषा, साहित्य और इसकी राजनीति के समृद्ध लेख प्रकाशित किए हैं। समीक्षाधीन पुस्तक ने इन सभी पर प्रभावशाली प्रगति की है। लेखक ने अब तक अप्रयुक्त मैथिली स्रोतों पर भी काफी ध्यान दिया है और विभिन्न प्राथमिक स्रोतों की गहराई से पड़ताल की है। पुस्तक व्यापक रूप से माध्यमिक कार्यों से जुड़ी है और सैद्धांतिक पहलुओं को स्पष्टता से पेश करती है। यह कड़ी मेहनत और व्यापक विद्वता का नमूना है। यह पुस्तक समाज भाषाविदों, राजनीतिक वैज्ञानिकों और इतिहासकारों के लिए बेहद उपयोगी होगी।